क्या आपने कभी सोचा है कि सेर बाजार में कब और क्या ट्रेड लेना होता है पहचान लीजिए मार्केट का ट्रेंड और बनाऊ ट्रेडिंग को आसान Let's learn how दोस्तों मार्केट में तीन परगार के ट्रेंड्स होते हैं Uptrend, Sideways Trend and Downtrend हर एक trader के लिए जहीरी है कि वो इन trends को पहचाने क्योंकि ये आपको market की direction बताते है सबसे फस्ट आता है uptrend कैसे पहचाने जब market continuously higher highs और higher lows बनाता है मतलब अगला high पिछले से ज़्यादा और अगला low भी पिछले low से ज़्यादा होता है तो समझो uptrend है अगर कभी भी price पिछले low से नीचे चला जाता है तो समझ लो uptrend खतब सेकेंड नमबर downtrend को कैसे पहचाने जब price continuously lower lows और lower highs बना रहा हो मतलब हर एक अगला low पिछले से कम और हर एक high भी पिछले high से कम हो तो ये downtrend है अगर price किसी भी समय पिछले high से उपर चला जाए तो downtrend रुख जाता है तब है sideways trend को कैसे पहचाने जब price higher low या lower high नहीं बना रहा होता है बलकि एक ही range में move कर रहा होता है तब वो sideways trend में होता है मार्केट का सही trend समझ के ही trading करना चाहिए whether it is an up trend और a downtrend तो दोस्तो अब जब आपको trends identify करना आ चुका है इसका तरीका पता चल गया है तो क्यों ना आज ही अपनी trading skill को बहतर बनाए अभी इसी वक्त सैंको में free damage account खोले और हमारे साथ trading चलू करे link description box में दे दिया गया है मिलते हैं next video में आज के लिए इतना ही तब ते के लिए good bye thank you